क्या सरकार आप किसान वर्सिस किसान कराने जा रही है क्या किसान आंदूलोन को कोट कचहरी के चकर में फसाने की कोशिश हो सकती है उपर से ये भी लगता है कि सरकार लगातार किसानों के साथ गतिरोध दूर करने की कोशिश में है लेकिन जब आप करीब से देखेंगे तो इस कोशिश पर शक होने लगेगा आठ जुन्वरी को आठवे दौर की बैठक भी बेनती जा रही लेकिन बात सिर्फ इतनी नहीं है ऐसा लग रहा है कि बात बनने के बजाए और बिगरती जा रही है आठवे दौर की बातचीत में जो हुआ और बाहर आकर किसान निताओं और क्रिशिमंत्री ने जो जो कहा उससे तो यही लगता है कि मामला अब और बिगरता जा रहा है सूत्र बताते हैं कि आठ जन्वरी की बैठक में किसान मौन ही रहे उनका कहना था कि जब कानून वापसी पर बात ही नहीं होनी है तो क्या बात करें समझ में ये नहीं आता कि जब साथवे दौर की बातचीत में भी बात यही पर अटकी हुई थी तो ये आठवे दौर की बातचीत की बुनियाद ही क्या थी ये बात समझना पड़ेगा कि आठवे दौर की ये बातचीत हुई ही क्यों कोरोना संक्रमन की खत्रे की भी हजारों किसानों का एक जगां जगां हो जाना कम कपाती ठंड में किसानों का खुले आसमान के नीचे रहना इन सब के बीच ये आंदोलन खत्म कराने पर सरकार कितनी गंभीर है यही सवाल है और बड़ा सवाल है क्योंकि आठ जिन्वरी की बैठग में दोनों ही पक्षों का स्टेंड वही पुराना था ऐसा लगता है कि सरकार ठकाने की टाल मटोल करने की कोशिश में लग रही थी वहीं किसान निताओं का रुक साफ था पुराना था कि किसान कानूनों की पूरी तरह से वापसी हो इसे वापस लिया जाए अब देखिए बैठग के बाद क्या हुआ बैठग खत्म होने के बाद क्रिश मंतरी ने एक सवाल के जवाब में कहा कि अभी तो हम उन किसानों से बात कर रहे हैं जो कानूनों के खिलाफ आंदोलन कर रहे हैं कोई विचार नहीं है लेकिन जरूरत पड़ी तो किसान कानूनों का समर्थन कर रहे किसान संगठनों को भी बैठक में शामिल करने का न्योता दिया जा सकता है केंद्री किर्शी मंतरी का कहना है कि सरकार ने बार बार कहा है कि किसान यूनियन अगर कानून वापस लेने के अलावा किसी विकल्प को लेकर सामने आते हैं तो हम बात करेंगे, हम बात करने को तयार हैं आंदुलन कर रहे हैं लोगों का मानना है कि इन कानूनों को वापस लिया जाए और इसके अलावा कोई आप्शन नहीं है लेकिन देश में बहुत से लोग इन कानूनों के पक्ष में हैं ऐसा क्रिशी मंतरी का तर्ग है बैठकों में प्रदर्शन में किसान वर्षिस किसान वाली जो थ्योरी बड़े दिनों से जिद्धी जा रही थी अब हो सकता है कि मिटिंग में बैठकों में उसका प्रैक्टिकल देखने को मिल जाए मंतरी जी से मुलाकात के बाद अखिल भारती किसान सवा के मासचीव ने दावा किया था कि सरकार ने कहा है कि कोट में चलो इस बात पर किसानों की तरफ से कहा गया कि कोट में जाने का तो सवाली नहीं उठता क्योंकि कोई ये नहीं कह रहा है कि कोई कानून ये जो नए किसान कानून है वो कानूनी है या गैर कानूनी है किसान तो ये कह रहा है कि वो इन कानूनों के खिलाफ है चाहें वो कानूनी हो या गैर कानूनी हो और इन्हें वापस लिया जाना चाहिए सरकार की तरफ से अगर कोट में जाने की बात कही गई है ऐसा दावा किया जा रहा है तो इसका मतलब है कि सरकार इस बारे में भी सोच रही है या सोच सकती है कि किसान प्रदर्शन के खिलाफ अगर कोट की तरफ से कोई कमेंट आ जाए या कोई आदेश आ जाता है तो प्रदर्शन की धार्ग को कमजोर किया जा सकता है अब कुल मिलाकर बात ये है कि सरकार और किसानों के बीच का ये जो गतिरोध है ये जारी रहेगा आगे बीजारी रहेगा किसान 7 जनवरी को ट्रेक्टर मॉर्च और 26 जनवरी के ट्रेक्टर परेड का ट्रेलर डिखा चुके हैं इस ट्रेक्टर मॉर्च में ही किसान निता राकेश टिकेट ने कुट से बाखशित में कहा था कि ये तो रिहरसल है और हम यानि किसान मई 2024 की तयारी करके आए हैं। इन सब के बीच किसान आंदुलन में हिस्सा ले रहे और मुखर रहे योगे न्रियादों की एक बात जिसे वो चेतावनी कह रहे हैं वो जाननी चाहिए। वो कहते हैं कि अगर ये लड़ाई किसान नहीं जीतते तो अगले 20 साल तक कोई किसान आंदुलन इस देश में नहीं होगा। लोग हसेंगे कि 2,000,000 लोग कुछ नहीं कर सकें तो ये 2,000 या 2,000 लोग क्या कर लेंगे। शायद किसानों को ये बात पहले से पता है और वो अपनी मांगों पर पूरी तरह से डटे हुए है।